मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रिम्स ब्लड बैंक के लिए किया रक्तदान। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने रिम्स ब्लड बैंक के लिए गुरुवार को रक्तदान किया। बता दें, मुख्यमंत्री ने कहा कि रक्तदान मानव जीवन की रक्षा के लिए संजीवनी का कार्य करता है। हर स्वस्थ व्यक्ति को अपनी स्वेच्छा से रक्तदान करना चाहिए। रक्तदान से किसी की जिंदगी बच सकती है। बता दें, रांची के रिम्स ब्लड बैंक के राजीव रंजन और प्रसेन प्रसाद ने जानकारी दी कि झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren समय समय पर रक्तदान कर अपना सहयोग देते रहते हैं। रांची से पटना के लिए पाँच विमान। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से पटना के लिए पाँच विमान उड़ेंगे। बता दें, गुरुवार को सुबह सात बजकर तीस मिनट से पहला विमान उड़ा, जबकि दूसरा विमान आठ बजकर पचपन मिनट पर, फिर दिन के चार बजकर पैंतालीस मिनट, वहीं शाम छः पचास और रात आठ बजे तक उड़ेगा। बता दें, बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के निदेशक विनोद शर्मा ने बताया कि फिलहाल पटना के लिए नियमित सेवा नहीं शुरू हुई है। कोरोना काल में शादी पर एक बार फिर से संकट। 22 अप्रैल से शादियों का सीजन शुरू हो रहा है। वहीं दूसरी तरफ कोरोना की दूसरी लहर के कारण शादियों पर एक बार फिर संकट मंडराने लगा है। बता दें, पिछले वर्ष कोरोना की पहली लहर के कारण सैकड़ों शादियाँ स्थगित कर दी गई थी। वहीं एक तरफ शादी की तारीख नज़दीक आ रही है, दूसरी तरफ कोरोना का संकट भी बढ़ता जा रहा है। जिनके घर में विवाह समारोह है उनकी चिंताएँ बढ़ने लगी हैं, क्योंकि शादी के मंडप में दूल्हा दुल्हन के साथ वचन से पहले सरकार की शर्तें पूरी करनी होगी। लॉकडाउन लगते ही झारखंड पहुँचने लगे प्रवासी मजदूर। एक बार फिर से कोरोना संक्रमण बढ़ने और महाराष्ट्र में लगा लॉकडाउन का असर दिखने लगा है। बता दें, झारखंड से जो लोग रोजगार की तलाश में महाराष्ट्र जैसे राज्यों में गए थे वे वापस आना शुरू कर दिए हैं। ऐसी ही स्थिति गुरुवार हटिया स्टेशन पर देखी गई। The Pune Hatia special train से हजारों लोग हटिया स्टेशन पहुंचे। इसमें निन्यानवे फीसद लोग पुणे के होटलों में काम करने वाले मजदूर थे। पहले दिन आठ बजते ही सायरन बजाते आ धमकी पुलिस, धड़ाधड़ बंद हुई दुकानें। झारखंड में लागू की गई पाबंदियों के बीच पहले दिन नाइट कर्फ्यू जैसा नज़ारा दिखा। बता दें, कोरोना महामारी की रोकथाम के लिए झारखंड सरकार की ओर से जारी नई गाइडलाइन का अनुपालन कराने के लिए रांची जिला प्रशासन ने गुरुवार की शाम अपनी पूरी ताक झोंक दी। जनता का सहयोग भी मिला। रात नौ बजे शहर का नज़ारा नाइट कर्फ्यू जैसा माहौल में बदल गया। बता दें, पहले दिन जिला प्रशासन और पुलिस काफ़ी मुस्तैद दिखी। jac board एग्जाम पंद्रह से अधिक परीक्षार्थी होने पर तीन पालियों में लेनी होगी प्रैक्टिकल परीक्षा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक ने दसवीं और बारहवीं की बोर्ड परीक्षा में कोरोना संक्रमण से सुरक्षा के लिए सभी क्षेत्रीय शिक्षा उपनिदेशक डीईओ और सभी केंद्र के अधीक्षकों को पत्र लिखा है। जैक सचिव ने अपने पत्र में राज्य सरकार की गाइडलाइन का पालन करने की बात कहते हुए जैक की ओर से भी कुछ विशेष निर्देश जारी किए हैं।
उन्होंने कहा है कि प्रैक्टिकल परीक्षा के लिए 21 दिन की अवधि निर्धारित की गई है, जिससे कि परीक्षा सुगमता से ली जा सके। स्कूलों को विशेष शेड्यूल बनाकर परीक्षा लेने के लिए कहा गया है, ताकि परीक्षा केंद्र में ज़्यादा भीड़ न हो। बता दें, प्रैक्टिकल परीक्षा दो पालियाँ में ली जानी है, जिसमें एक पाली में अधिकतम पंद्रह विद्यार्थी ही शामिल हो सकते हैं। गोड्डा में ट्रेन के उद्घाटन से पहले बवाल। झारखंड के गोड्डा से गुरुवार को रेल सेवा की शुरुआत से पहले बवाल हो गया। बता दें, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होने वाले उद्घाटन के पहले सांसद निशिकांत दुबे और विधायक प्रदीप के बीच हाथापाई की नौबत आ गई। दोनों के बीच पहले नोकाझोंकी हुई, फिर विवाद बढ़ा और हाथापाई की नौबत आ गई। झारखंड में दिन हो या रात 24 घंटे धारा 144 लागू। झारखंड में 24 घंटे के लिए धारा 144 के तहत निषेधाज्ञा लागू की गई है। बता दें, रात में नाइट कर्फ्यू लगा दिया गया है। अब रात में आठ बजे से लेकर सुबह छः बजे तक कोई प्रतिष्ठान नहीं खुलेगा। लोगों को घर से बाहर निकलने पर मनाही है। झारखंड सरकार की ओर से जारी की गई गाइडलाइन के मुताबिक 30 अप्रैल तक राज्य में धारा 144 लागू की गई है। झारखंड में अब तक इक्कीस लाख तैंतालीस हजार को हो चुका टीकाकरण। झारखंड में इक्कीस लाख तैंतालीस हज़ार पाँच सौ सत्तर लोगों का अब तक टीकाकरण हो चुका है। इसमें अठारह लाख उनसठ हज़ार अठहत्तर को पहली डोज का टीका लग चुका है, जबकि दो लाख चौरासी हज़ार चार सौ बानवे लोगों ने दूसरी डोज का भी टीकाकरण करा लिया है। बता दें, टीकाकरण कराने वालों में बुजुर्गों की संख्या अधिक है। गुरुवार को भी राज्य में पैंतालीस हज़ार चार सौ तीन लोगों का टीकाकरण हुआ। इसमें कुल चालीस हज़ार पाँच सौ चौरासी लोगों को पहली डोज का टीकाकरण हुआ। हालात नहीं सुधरे तो झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन, मुख्यमंत्री। झारखंड में तेजी से बढ़ रहे कोरोना वायरस संक्रमण पर नियंत्रण पाने के लिए मुख्यमंत्री hemant Soren ने धारा एक नाइट कर्फ्यू समेत लॉकडाउन सरीखी कड़ी पाबंदी लागू की है। बता दें, सीएम ने कहा है कि हालात नहीं सुधरे तो आगे झारखंड में संपूर्ण लॉकडाउन लगाया जा सकता है। सरकार की ओर से जारी किए गए नए एसओपी के मुताबिक 8 अप्रैल से रात 8 बजे के बाद तमाम प्रतिष्ठान सुबह छः बजे तक बंद रहेंगे। इधर छत्तीसगढ़ में कोरोना संक्रमण को कम करने के लिए लिहाजा से राजधानी रायपुर में 9 अप्रैल से 19 अप्रैल तक संपूर्ण लॉकडाउन की घोषणा की गई है। आधार कार्ड बनाने के लिए अब घर घर जाएँगे डाकिया। आधार कार्ड बनाने के लिए अब आवेदकों को लाइन में लगना और धक्का मुक्की की अवस्था नहीं झेलनी पड़ेगी। बता दें, हर घर बैंकिंग सुविधा पहुँचाने की तर्ज पर अब डाकिया लोगों के घर जाकर उनका आधार कार्ड संशोधित व नया जारी कर सकेंगे। कोडरमा जिले के डाकघर की ओर से सभी डाकियों को निर्गत मोबाइल पर यह सुविधा दी जाएगी। इससे वह अपने कार्य क्षेत्र में शिविर लगाकर भी नया कार्ड बना सकेंगे।
झारखंड में बच्चों का भविष्य हो रहा सुरक्षित। झारखंड के स्कूल जाने वाले किशोर किशोरी अपने स्वास्थ्य और पोषण का खुद ख्याल रखेंगे, शिक्षक उनके सहायक बनेंगे। इस योजना को मूर्त रूप देने के लिए लगभग बारह हजार स्कूलों के कुछ शिक्षकों और विद्यार्थियों को चयनित कर आरोग्य दूत के रूप में प्रशिक्षित किया गया है। ये मास्टर ट्रेनर बनकर लगातार दूसरे विद्यार्थियों को जागरूक कर रहे हैं। मुख्यमंत्री hemant Soren के निर्देश पर स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग और स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग संयुक्त रूप से स्कूल स्वास्थ्य कार्यक्रम के जरिए इसकी जवाबदेही उठा रहा है। झारखंड में अब घर बैठे होगा पशुओं का इलाज। ग्रामीण अर्थव्यवस्था की रीढ़ माने जाने वाले पशुपालन क्षेत्र में बड़ा बदलाव होने जा रहा है। बता दें, झारखंड में पशुपालन क्षेत्र को सुरक्षित बनाकर रोजगार के नए अवसर विकसित करने का लक्ष्य रखा गया है। राज्य में अलग अलग बीमारियों से होने वाली पशुओं की मौत को रोकने के लिए व्यापक कार्य योजना बनाई गई है। झारखंड सरकार के कृषि, पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के अंतर्गत संचालित होने वाले पशुपालन विभाग की तरफ से राज्य में चलंत पशु चिकित्सालय की शुरुआत की जा रही है। यह अलग अलग ग्रामीण इलाकों में भ्रमण कर पशुओं का इलाज करेगी। रांची में तैयार किए गए बाईस सौ इक्यासी बेड। कोविड नाइन्टीन से ग्रसित मरीजों के लिए रांची में बाईस सौ इक्यासी बेड तैयार किए गए हैं। बता दें, रिम्स रांची में दो सौ बावन नॉर्मल कोविड बेड की व्यवस्था की गई है। यहाँ बिना लक्षण के कोविड नाइन्टीन मरीजों के इलाज की व्यवस्था की गई है। यहाँ ऑक्सीजन सपोर्टेड बेड नब्बे, आईसीयू बेड अठासी तथा अड़तालीस वेंटिलेटर बेड हैं। जेपीएससी एग्जाम। झारखंड लोक सेवा आयोग की सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा शुक्रवार से रांची के विभिन्न केंद्रों पर शुरू होगी। बता दें, पहले दिन एक पाली में एक पत्र की परीक्षा होगी, जिसमें सामान्य अंग्रेजी तथा सामान्य अध्ययन के प्रश्न पूछे जाएंगे। यह परीक्षा ग्यारह अप्रैल तक चलेगी। वहीं दूसरी व तीसरी दिन दो दो पालियों में परीक्षाएं होंगी। बता दें कि नगर विकास विभाग में इन पदों पर होने वाली नियुक्ति हेतु हो रही इस परीक्षा में शामिल होने के लिए भरे गए ऑनलाइन आवेदन में सोलह हजार आठ सौ छप्पन आवेदन विभिन्न कारणों से रद्द कर दिए गए। वहीं इस परीक्षा में शामिल होने के लिए सतहत्तर सौ पचासी अभ्यर्थी के आवेदन सही पाए गए हैं। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.